सर्दार, नाच खतम हो गया, अब हम लोग जा सकते हैं, जा, जा, आवरे, सर्दार, सिर्फ तुम, और मेरे शुशु, शुशु को ले जाने की केमत 20,000 रुपाई, लुपे देदा और अपनी छुच्चु तो लेदा, मगर इतना रुपे में से पास कमा है, मैं तो 100 रुपे क पास के भी आदमी नहीं हो, मगर अपने राम और भरत भांजे से दो ले सकते हो, मगर सवरान मारी बेटी को यहां कोई खतरा नहीं, हम डाकुड़ों को अपने वचन के पक्य होते हैं, लेकिन, अगर कलार में सक रुपे नाया तो, तो फिर इस ती, तो यह जारंशी नहीं ह अगरा मत, मैं आख बीजे से पहले फिले रुपे लेकराजी आजा आई मतरे, तता, बुड़े का बाहिजड़ बहर ले जाओ, तत, नहीं नहीं है, तत, तत, तो आख रहे, चल देंदर जा, जा, एक ही शकल के दो आदमी आपको ज़रूर धोकर वह अबामाजी, यह नहीं मैंने अपनी नंगी आँखों से देखा है उसकी बारी मूझ मूझ डालो तो बिलकुल भरच जैसा लगेगा भरच जैसा अच अब तुम यह सोचते रहे तो जालिम मेरी बच्ची को नचाना चाहके उसकी कमर तोड़ डालेगा मेरे बच्चे मेरे बेटे देखो किसी भी तरह 20,000 रुपए के बंदवस करके मेरे सर ताली पीली गुफा में चले चलो तुम उसे अपनी आँखों से देख लेना और मुझे मेरी बच्ची मिल जाएगी चलो किया बात है बाइसाब वो दर मामी जी रो रही है इधर मामा जी परिशान है अरे भारत मामा जी की लड़की सुश्मा है ना उसे मान सिंगा बेटा मंगल सिंग उठाकर ले गया है और उसके बदले में 20,000 रुपए मांग रहा है अब रुपे ने तो मामा जी की पास है न म तुम्हें अपने सगे भांजे से जी ज्यादा चाहा है इसमें क्या शक है मामा जी पुटाथ पार्सी आगे आगे पार्सी आगे पार्सी आगे बहो जट पुटाथ पुरे पी सगार लेया है तुम अपने छोगरी को यहां से ले जा सकते हो जमार्स गोटे ठाज़ लेकिन हमारा पुराना दुष्मन ठाको राम सिंह यहां से नहीं जा सकता है हमें इससे हिसाब चुकाना है मार दिया जाए या छोड दिया जाए और तेरे साथ क्या सलूप यह जाया नहीं सर्दार यह तो तुम्हाई तो तो दुश्मन के साथ दोस्ती कैसे बदले तो यह मौका मैं कैसे छोड़ सकता हूं मुझे मारकर तुम्हें नुक्सान होगा मंगल से इतने बड़े जाकू है अकल से काम लो मेरे पास कैसी तर्कीब है जिससे तुम्हारा बदला भी पूरा हो जाएगा और तुम्हें एक देखो शायद तुम्हें मालूम नहीं कि तुम्हारी शकल मेरे छोटे भाई भारत से हूब बहु मिलती है और भारत ही सारी जैदात का मालिक है मैं चाहता हूं कि भारत को मार दिया जाए और तुम हमारे घर भारत बंकर चलो को सुम्हें सुम्हें एतुम्हें भारत खूइष कर ऊज फारत जाल्फоко हूं करेव पारत हां कर रज सब हार्त 2005 हो सोच समझे करना अगर जरा सी भूल हुई तो हद कड़ी लगी मामा ऐसे पक्यसी मनाई है कि कमभक सीधा नर्क में जाए अहां इतनी नफ्रत नहीं हरत आखिर तुमारा भाई है बहुत प्यार से मारना उसे नहीं तो पाप लगेगा जायदात के लालची भाई को मारने में क आएगा पाप मामा पुन्य है आहां मेरा राम भांजा राम अनका बद करने चला है बेटा मैं तुमारी तस्वीर इतहास में छपा दूँ रहा कि वहारे बनाने वाले अगर असली गोली के सासा तुने नकली गोली ना बनाई होती तो तो आज के राम ने अपने भरत की जान रिवास तुछ होती फार राम चंदर जी बनवास को चलती है आप टो धनी ना था वी ख अयुक बहात करने पाद को आगे काही काम करने ना चलो बखानवास मताबिक पिता जी के समादय कर देखेंना।्यिकना कामेशें कर bestimmूझ आप सब कर सबंदी कर लिदा फारिए शुरू में आड़ समाधि हम और आध हायच वह सरे को पर दोनेटों . आज नहीं तुकल एक नियक दिन धुगुइमठों को आध चलिए राम थाकुष जरा देखना समाधी की जगह कहीं इन्हें पसंदना आजाए कि यह खुद समाधी लगा कर बैठ जाएगा अरे मेरे होते हैं भारत को क्या धर क्यों बहुत चलो अच्छी है ना आपकी दया से अब तक ठीक है बाई बैडिया भाई साथ मैं जरा कप्ड़े बदल कर आता हूं मैंने भाई साथ की पिस्टॉल में नकली गोलिया भर दी है डॉन गवराओ फिकेट नॉट मैं घोड़ा लेकर महीं मिलूगा अ हुँ चला बरत इस मोटर बोर्ट में बैड़ जाओ आप हमारे साथ नहीं चलेगे अरे समाधी के प्रोग्राम में मुझे न शरीद करो मेरा दो पहले से दिल भराया है हाँ भे कर दो अच्छ कर दो यह जो हैं इन काफ़ात प्रदा हुआ करते हैं तो ने बहुत नुंक साय हुआ यह वह तो थी fan जबान भाई हो तो ऐसा आज तुम मेरे सगे भाई होते तो कभी इस तरह मेरे सामने जबान नहीं खोल लेकिन सगे भाई से जड़ा इज़त करता हूं आप मुझे इज़त नहीं मुझे जायदाद चाहिए देखो दस्खत कर दो वरना तुम्हारी जल्समादी यही बना आप मजाग कर रहे हैं मजाग मैं मजाग नहीं कर रहा हूं आखरी बार पूछ रहा हूं दस्खत करनी है या नहीं वा भाई वा भाई हो तो ऐसा जो दौलत के नशे में अपने छोटे भाई का खुन करने की सोच में पकवास बांद जीदे बोलो आयना ठालॉ कर दो झाल कर दो झाल